Hi friends, this is Bibhudatta from sahootechnoguide. आज का ये वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ realme TV के बारे में, और ये भी बताऊंगा अगर आप ये टीवी परचेस कर रहे हैं तो ये आपके लिए वैल्यू फॉर मनी रहेगा या नहीं। अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो नीचे आपको एक सब्सक्राइब बटन मिलेगा, वहां पे क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बाजू में एक बेल आइकन मिलेगा, वहां पे प्रेस करते हैं तो आपको लेटेस्ट अपडेट मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैं आपको एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, आप हमारा वीडियो देखने के बाद कमेंट सेक्शन में मुझे सजेशन दे सकते हैं, तो आपका सजेशन मेरे लिए काफी वैल्यूएबल रहेगा मेरा वीडियो को इंप्रूव करने के लिए। So let's start. तो फ्रेंड्स, ये टीवी आपको 2 जून 2020 में flipkart डॉट कॉम में मिल जाएगा। तो यहाँ पे कंपनी ने ये टीवी को दो वेरिएंट में लॉन्च किया है, जैसे कि 43 इंच एंड 32 इंच। 43 इंच में आपको फुल एच डी रिजोल्यूशन मिल जाएगा, जबकि आपको 32 इंच में एच डी रेडी मिलेगा। तो पहले शुरू करते हैं हम उसका पिक्चर क्वालिटी से, जैसे कि एक टीवी के लिए उसका पिक्चर क्वालिटी उसका जान होता है। तो यहाँ पे ब्राइटनेस का कुछ एग्जैक्ट नंबर बताया नहीं गया है, तो कंपनी के हिसाब से आपको यहाँ पे अप टू 400 नीट्स का ब्राइटनेस मिलेगा, जो कि काफी इंप्रेसिव है ये प्राइस पॉइंट में। अगर सेकंड बात करते हैं तो यहाँ पे आपको एच डी आर टेन का सपोर्ट मिलता है। तो यहाँ पे जो पिक्चर क्वालिटी आपको मिलेगा वो काफी शार्प एंड क्रिस्टल क्लियर रहेगा। उसके साथ साथ यहाँ पे आपको सात पिक्चर मोड मिल जाता है, तो उसको भी आप कस्टमाइज कर सकते हैं। इसमें आपको 178 डिग्री का व्यूइंग एंगल मिल रहा है, तो यहाँ पे अगर कोई भी एंगल से आप टीवी को देखेंगे तो आपको टीवी आराम से दिख जाएगा। अगर हम यहाँ पे एलईडी पैनल के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे कंपनी ने एलईडी पैनल के बारे में कुछ भी डिटेल्स नहीं बताया है, तो मैं जो गेस कर रहा हूँ यहाँ पे वीए पैनल ही यूज किया गया। तो ये टीवी को जब आप बूट करेंगे तो यहाँ पे आपको androidtv os का जीयूआई मिलेगा। तो कंपनी यहाँ पे कोई भी कस्टमाइज जीयूआई यूज नहीं किया है। अगर आप सेटिंग में जाते हैं तो वहाँ पे भी आपको सब सेम टू सेम मिलेगा, जो कि सभी androidtv में आपको मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको क्रोमा बूस्ट पिक्चर इंजन मिल जाता है, जो कि realme इमेज प्रोसेसिंग टेक्नोलॉजी है। तो यहाँ पे जो रिफ्रेशिंग रेट रहता है ये टीवी का वो 60 हर्ट्ज आपको यहाँ पे मिल जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसका साउंड क्वालिटी के बारे में। जैसे कि यहाँ पे आपको साउंड आउटपुट जो है 24 वाट का मिलता है, इसमें दो स्पीकर मिलता है, दो ट्वीटर मिलता है। तो इस हिसाब से इसका साउंड काफी अच्छा आने वाला है। और यहाँ पे डॉल्बी एटम का साउंड टेक्नोलॉजी यूज किया गया है, मीन्स ये टीवी में ओवरऑल आपको साउंड अच्छा आने वाला है। तो अभी हम इसका सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर के बारे में बात करते हैं। जैसे कि यहाँ पे आपको 1.1 गीगाहर्ट्ज क्वाड कोर मीडियाटेक का प्रोसेसर मिलता है, जिसका जीपीयू माली 470 है। और यहाँ पे आपको वन जीबी का रैम मिलता है एंड एट जीबी का स्टोरेज मिलता है। अगर सॉफ्टवेयर की बात करें तो यहाँ पे आउट ऑफ बॉक्स आपको एंड्रॉइड 9 मिलता है। उसके साथ साथ यहाँ पे आपको बिल्ट इन क्रोमकास्ट मिल जाता है, मीन्स आप आपका मोबाइल से कोई भी वीडियो वगैरह जो कास्टिंग सपोर्ट करता है उसको आप आपका टीवी में देख सकते हैं।
और नेक्स्ट इसका कनेक्टिविटी के बारे में हम बात करते हैं, जैसे कि यहाँ पे कुछ पोर्ट दिया गया है जो कि साइड में एक कुछ पोर्ट आपको मिलता है और नीचे की तरफ कुछ पोर्ट मिलता है। तो यहाँ पे बात करते हैं ब्लूटूथ से, जैसे कि आपको यहाँ पे कनेक्टिविटी में पहले ब्लूटूथ मिल जाता है जो कि ब्लूटूथ 5 है। उसके साथ साथ आपको तीन एच डी एम आई पोर्ट मिलता है, उसमें एक H D M I A R C है, मीन्स आपको ऑडियो कनेक्टिविटी में भी कोई इश्यू नहीं आने वाला है। और नेक्स्ट यू एस बी का बात करते हैं तो यहाँ पे आपको दो यू एस बी पोर्ट मिल जाता है, उसके साथ साथ एस पी डी आई पोर्ट मिल जाता है, इथरनेट पोर्ट वगैरह भी यहाँ पे आपको मिल जाता है। और नेक्स्ट इसका रिमोट के बारे में बात करते हैं, जैसे कि इसका रिमोट काफी अच्छा है देखने के लिए। तो यहाँ पे ये एक ब्लूटूथ रिमोट आपको मिलता है, उसके साथ साथ इसमें हॉट कीज वगैरह है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे नेटफ्लिक्स का की है, यहाँ पे यूट्यूब मिल जाता है एंड अमेजन प्राइम मिल जाता है। तो ये डेडिकेटेड बटन को अगर आप प्रेस करते हैं तो एप्लीकेशन आपका टीवी में ओपन हो जाता है। उसके साथ साथ इसमें गूगल असिस्टेंट का भी एक बटन दिया गया है, उसको प्रेस करते हैं तो आपको कोई भी चीज अगर टीवी के अंदर सर्च करना है तो आसानी से आप कर पाएंगे। और लास्ट में हम इसका ऑफर के बारे में बात करते हैं, जैसे कि ये टीवी 2 तारीख को लॉन्च हो रहा है, मीन्स यहाँ पे कंपनी कुछ ऑफर दिया है। आप यूट्यूब प्रीमियम ट्रायल पैक आपको 6 महीना तक यहाँ पे फ्री मिलेगा। जैसे कि यूट्यूब अगर आप प्ले करते हैं ये टीवी में तो 6 महीना तक आपको एडवर्टाइज नहीं आएगा। उसके साथ साथ यहाँ पे आपको अच्छा ईएमआई का ऑप्शन भी मिल जाता है। उसके साथ साथ कंपनी यहाँ पे इसका वारंटी जो है वो 2 इयर्स दिया है, मीन्स 1 साल रहता है और 1 साल आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा मिल जाता है। तो लास्ट में हम इसका प्राइस के बारे में बात करते हैं जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे अगर आप ये टीवी को Flipkart से परचेस करते हैं तो 43 इंच का जो टीवी है वो आपको 21,999 में मिल जाएगा और 32 इंच का जो टीवी है वो आपको 12,999 में मिल जाएगा। तो अभी हम ये टीवी का थोड़ा प्लस पॉइंट की तरफ जाते हैं। जैसे कि मैं आपको बताया था इसका पिक्चर क्वालिटी काफी अच्छा है और इसका साउंड भी काफी इंप्रेसिव है। यहाँ पे जो सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर का कॉम्बिनेशन दिया गया है वो भी अच्छा है। बट यहाँ पे आपको एक जीबी का रैम मिलता है और एट जीबी का मेमोरी मिलता है। अगर आप ये टीवी लेते हैं आपका डीटीएच कनेक्शन में लगा के ये टीवी देखने के लिए या इसका एप्लीकेशन में थोड़ा बहुत वीडियो वगैरह देखने के लिए, तो ये टीवी आपके लिए परफेक्ट है। अगर आप ये टीवी में गेम खेलना चाहते हैं या आप ये टीवी ले रहे हैं गेम वगैरह खेलने के लिए, टीवी देखने के लिए, तो मीन्स ये टीवी को ओवरऑल सभी टाइप का यूज करने के लिए तो ये टीवी आपको थोड़ा बहुत डिसअपॉइंटमेंट करेगा, क्योंकि यहाँ पे वन जीबी का रैम दिया गया है, मीन्स हाई एंड गेम वगैरह अगर आप खेलते हैं तो आपको लैग प्रॉब्लम आ सकता है। अगर हाई एंड गेम 3-4 यहाँ पे इंस्टॉल कर देते हैं तो आपको लो मेमोरी प्रॉब्लम भी आ सकता है। अगर दूसरे तरफ देखा जाए तो ये प्राइस रेंज में आपको दूसरा ब्रांड का टीवी मिल जाएगा जो कि ये टीवी से काफी अच्छा है। अगर आप आपका बजट को थोड़ा बहुत बढ़ा के ये टीवी ले रहे हैं तो आपके लिए ठीक है। अगर आप ये प्राइस रेंज से थोड़ा बजट बढ़ा सकते हैं तो आपको फोर के टीवी भी मिल जाएगा। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल रहा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा। अभी आप हमको इंस्टाग्राम और ट्विटर में फॉलो कर सकते हैं और हमारा फेसबुक का पेज जो है उसको लाइक भी कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, क्योंकि इस टाइप का वीडियो मैं रोज लेके आता हूँ। तब तक हमारा चैनल देखते रहिए sahootechnoguide। आपका दिन शुभ हो।